ठीक है तो हम बात करने वाले हैं ग्लेंड्स के बारे में तो अभी तक हमने पढ़ लिया था हाइपोथेलेमस और एंटीरियर पिटूट्री पोस्टीरियर पिटूट्री ठीक है तो इन तीन हमने क्या क्या चीज पड़ी थी कि हाइपोथेलेमस के अंदर तो जो इन्हीबिट T flat और E endorphin और GH और PH यह सारी चीजे रिलीज हो रही थी FSH, LH, ACTH, TSH, endorphin, PH और GH posterior pituitary में हमने बोला था दो चीजे रिलीज होती है ADH और इसको vasopression दी बोलते हैं और अगली चीज हमने क्या बोली थी oxytocin ठीक है यह क्या काम करते हैं यह हमने पढ़ लिये थे अच्छी तरीके से ADS तो हमारा water reabsorption में काम करता है kidney के distal conglutant tubule और collecting tubules पे oxytocin दो जगे काम करता है एक तो uterus पे काम करेगा दूसरा हमारा किस पे काम करता है जो mother है mother की uterine segment पे काम करेगा stimulate कैसे होगा या तो हम nipple stimulation से oxytocin release हो जाता है ठीक है या फिर कैसे जब uterus में distension होता है तब release होता है तो oxytocin का काम है milk ejection का baby को deliver out बाहर करने का इसके अलावा sexual activity में भी कहा जाता है कि यह hormone important है sexual pleasures के लिए तो यह हमने पढ़ लिए थे तीन hormone ठीक है अब हम thyroid gland के बारे में क्या-क्या जानते है ठीक है तो thyroid gland की सबसे पहले हम बता दें कि कहां पर situated रहती है तो जो हमारा neck वाला portion है सभी को पता है वहां पर रहती है लेकर किसके anterior रहती है कभी आएगा तो एक होता है trachea आपको पता है trachea होता है ठीक है trachea end larynx के anteriorly रहती है ठीक है आगे की तरफ रहती है अब हम बात करें कि कैसे दिखती है तो इसी को हम बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको इसी को हम बोलते है butterfly gland या butterfly shape gland तो कुछ ही एच के shape में दिखती है अब इसको आप butterfly समझ लीजेगा कुछ ऐसे ऐसे बना कि अगर मैं ऐसे बनाऊ उसको तो कुछ इस तरीके से दिखेगी है ठीक है तो इस तरीके से आपको दिखती है अब कहा से कहा तक होती है अगर यह भी question पूछा जाता है तो c5 से लेकर t1 जो vertebra है वहां तक आपको देखने को मिलती है length कितनी होती है इसकी 5 cm होती है और जो width होती है वो 3 cm की होती है यह बीच से अब इसमें 2 lobes होते है यह बड़े-बड़े क्या दिख रहे है आपको दो लोब होते है यह दो लोब present है बड़े- इस थमस ठीक है यह uterus वाला इस थमस नहीं है thyroid gland वाला है ठीक अब इतनी चीज़ हमने बलड़ी की दो लोब्स होते है नैक पर प्रेजन्ट होता है अंटीर तूड़ा ट्रेक्या और लेरिक्स प्रेजन्ट होता है जो इसकी लेंथ होती है वो..5 cm की होती है और जो width होती है वो 3 cm की होती है जो weight होता है इसका 25 ग्राम होता है कितना होता है 25 बहुत बड़ा है यह अगर समझें यह कह सकते हैं कि सबसे बड़ी इंडोक्राइंड ग्लेंड कौन सी है थाइरोइड ग्लेंड है सबसे बड़ी इंडोक्राइंड कौन सी है लाजस्ट ग्लेंड ऑफ दे इंडोक्राइंड ग्लेंड इस अगर हम बात करेंगे, exocrine gland कौन सी है, तो वहाँ पे आप लिख सकते हो, liver बगरा, ठीक, अगर केवल gland आए, तो वहाँ पे भी liver लिखना है, लेकिन अगर endocrine gland आए, तो वहाँ पे thyroid gland, clear हो गया, हमने weight पढ़ लिया, इसका length वगरा पढ़ दिया, कहा से कहा तक होती है और कैसे होती है, अब इसके बारे में थोड़ी से अच्छी चीजा और पढ़ देते हैं अब हमने बोला था कुछ इस तरीके इस सी है ठीक है, यह जूड़ी हुई है यह दो लोब्स प्रजेंट होते हैं अब यह दो लोब्स जो होते हैं इसमें बहुत सारे ऐसे चोटे चोटे लोब्यूल्स प्रजेंट होते हैं क्या प्रजेंट होते हैं ऐसे चोटे चोटे लोब्यूल्स प्रजेंट होते हैं या इनको बोल सकते हैं ठीक है अब इन cells के अंदर भी कुछ एक और तरीके की cells present होती है तो मैं यहें कह सकता हूँ कि जो lobules है हर एक Lobule के अंदर दो तरीके कि cells present होती है जो black वाली दिखरी हैं लिडिद्र हैं आपको उनको हम बोल सकते हैं follicular cell क्या बोल सकते हैं? follicular cell ॥ीक है और जो red वाली दिखरी है उनको हम बोल सकते हैं para follicular cell क्या बोल सकते हैं? para follicular cell clear होगे इतना? ठीक है अब यह follicular cell क्या करता है? यह follicular cell ही T3 और T4 triidothyronin और thairoxyl जो भी है इन दोनुका release करवाती है कौन? follicular cell ठीक है specifically कोई पूछे तो आप thyroid बोलोगे लेकिन उसमें से भी आपको follicular, para follicular दे दिया हो तो आप क्या बोलोगे T3 और T4 correct है ठीक है अब para follicular cells क्या करती है फिर अगर T3, T4 ये काम करेंगी तो para follicular cell क्या करेंगी तो para follicular के एक और हर्मन सुना होगा आपने calcitonin क्या सुना होगा calcitonin ठीक है तो ये क्या करती है calcitonin का release करवाती है para follicular cells कहां पर है पता चलिए आपको para follicular cells ठीक है यहां तक आपको समझ मागया अब हम बात करते हैं कि T3, T4 का का क्या है हमने वहां भी पढ़ा था ये क्या करते हैं ये BMR को increase करवा देंगे BMR increase करवाने का काम है carries heat production का काम है मैटबॉलिषम का काम है तो ये ये काम कौन करता है थाइरुए Tamam करते है clear होगे एतना थीक है अब ये calcitonin क्या करते है आप ये बताउगे आप t pat 2017 क्या करते हैं चलो मैं बता देता हो verwaman kesetri है काम काम होता है जैसे blood तो केल्सेट काम होता है बोन के अंदर कैल्शयम को मेंटेन करने का काम मतलब जैसे बोन के कैल्शयम कम हो गया तो यहां से ब्लड से बौन में कौन लेकी आएगा कैल्सी टारीण फिर्ण है απόत्स तो बोन के अंदर नहीं आपाएगा calcium ठीक है तो यह बात आप अच्छे से याद रखना क्योंकि अभी मैं एक इसका अपोजिट भी बड़ने वाला हूँ blood से जो bone में लेके आए blood to bowl उसको बोलेंगे क्या calcium tonine मतलब यह bone के अंदर simple simple सी बात कहें इसे blood से कोई मतलब नहीं है blood में calcium है की नहीं है इसका केवल मतलब है bone से ठीक है समझने के लिए बता रहा हूँ कि bone के अंदर calcium को maintain कौन करता है calcium करता है sorry calcitonine करता है ठीक यह आपने पढ़ लिए thyroid gland इसमें और ज्यादा कुछ भी नहीं है अगर आपको specifically समझना है इसके लावा कुछ भी नहीं है ठीक है बस आपको thyroid gland का इतना ही याद रखना है दो तरीकी cell होती है follicular और para follicular heat production करती है metabolism को regulate करती है BMR को regulate करती है और para follicular cells को ही C cells भी बोलते हैं para follicular को यह बोलते है C cell भी बोला जाता है ठीक है para follicular cell calcitonin का बना के रखती है हमारे बोन में regulate करके रखती है अब हम बात करते हैं जो यह हमारे दो लोग थे ठीक है thyroid gland के जो दो लोग थे अब इसी के पीछे एक लोग में दो यह anterior side पे तो हमारे lobule वगरा प्रजेंट थे अब पीछे की तरफ से posterior side पे ऐसे ने दो डो किया होते हैं लोप परजेंट होते हैं thyroid gland पsuite पे जिनको क्या बोलते हैं पैरा thyroid gland बोलते हैं ठीक है develop फ्रेंट ओहां पर यह का काम क्या होता है अब यह एक हार्मोन bit करते करते हैं जिसका नाम होता है पैराथ सुना होगा आपने पैराथ हार्मोन या पैराथ हार्मोन जिसको भूलते हैं अब यह क्या करता है यह पिल्कुल उल्टा करता है यहां पर जैसे ब्लड है ब्लड में कैल्शियम है और यह हमारी बोन है बोन में भी कैल्शियम है इसका काम हमने क्या पढ़ा था हमने क्या पढ़ा था कि कैल्शियम कहां से absorb होता है सबसे पहले अगर इसका काम होता है blood में maintain करने का it काम्न में maintain करने का az box become brain loss the weather Avatar का तो अभिव यह पराध हर्मुन करता कैẽ सबसे पहले कहां से calcium absorb होता है अगर याद आ रहा होगा आपको तो हमने जब पढ़ा था विटामिन डी का अगर आपने अनाटमी की क्लासस नहीं ले रहे हैं तो कोई फाइदा नहीं होगा इनका ठीक है तो हमने जब पढ़ा था रीनल वाला सिस्टम तो उसमें हमने क्या पढ़ा था कि जो भी हार्मोंस होते हैं जो सबसे कैल्शियम का अब्जॉप्श फिर भी पूरा नहीं हुआ इसका तो यह तीसरी जगह से कहां से लेता है फिर भूंसे खीचना स्टाट कर देफा हें ठीक है कौन पीटीएच हार्मोन तो कभी भी पीटीएच हार्मोन क्या करता है लास्ट वाली कंडिशन होगी जब पीटीएच हार्मोन क्या करेगा फिर बोन से लेना स्टार्ट कर देगा और बोन को क्या कर देता है वीक कर देता है जिससे फ्रेजाइल हो जाती है ठीक है तो केंगे काम घा किसमें बनाके रखता है डोन के अंदर कैलिषयम के लेवल बनाके रखता है तो parathyroid उसका बिल्कुल फोसिट है यह इसका काम होता है blood में maintain होग जाहिए इसको मतलब नहीं है नहीं है ठीक है encant तो यह बात हो लास है नहीं क्यों नहीं इसको इसके Bakisadhi चीजंगों भी nisются एक और इ sophistic ti आ खुछनेे से लाश्टौे लाट भी फūला जाता है मधब बोल मुझी अइसा एक की इसके बारे में धेस्माललो कि कौन सी चाहरे घेके यह toक लो की कांचीusimi जीन जीजिए ये में अब यह क्या करती है कहां पर होती है तो आपने के अंदर पढ़ा होगा एसे यह simply यह पढ़ा आप्ने थाठ वेंटरीकल फिर सिर्ट वेंटरीकल के बाद यहां पढ़ा होगा फोर्थ में यह क्या करती है में पीनियल ग्लेंट का काम होता है मेलाटोनिन को सीक्रिशन करना मेलेटोनिन अब यह मेलाटोनिन का क्या काम होता है इसका काम होता है जो स्लीप वेक साइकल है आपकी sleep-wake cycle को maintain करके रखना इसको आप बायोजिक घ्लॉग भी पोलते हैं अप क्या बोलते हैं बायोजिकल क्लॉग क्लोग को कौन करता हैufenलाट इंक अगर्ष के सिंट्कैंज काहा इरी इसको आप सिर्कैटियंग भी क्लियर है आपके अब बात करते हैं हम किसके बारे में हमारे पास और कुछ बजगा बहुत इंपोर्टेंट्ट बजगा हमारे पास एड्री लेंड जिसमें से सबसे ज्यादा क्वेश्चिन आते हैं सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है बच्चों को ठीक है तो इसको मैं बना पे प्रेज़ेंट होती है अब लेनाफ ग्लेंट के बारे में क्या इंपोर्टेंट ये ऐधे ट्रॉइंगल कि रहती है Local experimental ने इंधी दो तुम कोर्टे एक तु उसका मिडल वाला पार्ट होता है मिडिल वाला मैने देओ मिडीफिंब गए मेडियूब आज ये confusion दूर होने वाला आज आपका की medulla कहां पर प्रजेंट होता है cortex cortex का कहीं पर भी वर्ड आए cortex का मतलब हमेशा covering रहता है क्या रहता है covering रहता है ठीक है और यह cortex की जो लेयर होती है वो तीन पार्ट में बनी होती है पहला दूसरा और तीसरा cortex तीन पार्ट में होता है और मेडियूला अंदर वाला पार्ट यह है ठीक है अब यह ऐसे पूरी है हां तीन तीन हर जगह से हैं इसे तो इसके तीन लेयर के बारे में हम यहां पर डिसकस करेंगे किसके सबसे पहले कोटेक्स की बात करते हैं एडिनल मेडियूला के कोटेक्स की बात करते हैं तो कोट्रेक्स में तीन लेयर होती है तो सबसे बाहर वाला सबसे बाहर वाली जो लेयर होती है उसको बोलते हैं क्या बोलते हो ग्लोमेरुलोसा क्या बोलते हैं ग्लोमेरुलोसा ठीक दूसरी वाली जो लेयर रहते हैं मिडिल वाली लेयर उसको क्या बोलते हैं फैसिकुलेटा ऐसी कुलेटा ठीक है कोटेक्स की बात कर रहे हैं और तीसरी रहती है एक रेटिक्यूलोसाइट क्या रहती है रेटिक्यूलोसाइट यह इनके आगे जोणा जोणा लगा देना थीक है जोना लिखना भूल गया आप लिखिए हैं जोना ना फिसकgement इन Put आ अगी तो सबसे पहले हमने बोला जोना ग्लोमेरे लूसा के अंदर प्लूमेरे रिएक बहुल हएं । जो ना ग्लोमेरलूसा के अंदर क्या चीज़ होती है तो हमेशा याद रखना बहुत सारे बच्ची कैसे याद कर लेते हैं भी बताऊंगा माँ आपको इसके अंदर वैसे नहते हैं मिनरल्स मिनरल्स का अबजॉपशन करवाना हो या फिर वाटर का अबजॉपशन करवाना हो ठीक है तो एद्रिनिल ग्लैंद पर किस पे लाम करना पड़ेगा जो ग्लोमेरलूसा सबसे बाहर वाली ले है इं टो वहाँ से अगर हमने absorption करवाना है तो सबसे पहले इस पे काम करना पड़ेगा हमको ठीक है तो यह secret करते हैं क्या mineralocoticoid क्या करते है a mineralocoticoid मिन्डर्ल कोटिकोई क्मसा होता है आपका अपने सुना होगा eldrogen सुना था हमने हमने बोला था यहाँ से secret होता है फिर एल्ड्रोजन, एल्ड्रोजन गया है, एक mineralocorticoid है, फिर किस पे काम करेगा है, DCT पे काम करेगा, और वहां से minerals और water का reabsorption कर लेगा, ठीक है, तो glomerulosa पे ऐसे काम होता है, जब हमको पता चला कि हमारी body में fluid वगेरा कम है, DCT इसने sodium और water absorption नहीं किया, तो वो brain को सिखायत करत ब्रेन में क्या होता है, hypotellemus वगेरा जो सारी सीचे उठी वो adrenal gland को message भेशती है, कि भाई, आप क्या काम कर रहे हो, आप काम कर रहे हैं, स्टार्ट करो, होहाँ पे, adrenal gland के कौन से पार्ट को, cortex वाले पार्ट को, cortex में, अगर mineral के वाल हमने water absorption करना है, तो किसको बोलेंगे है, अब पहे, glomerular layer को बोलेंगे, तो mineralocorticoid किस से release होते है, जो adrenal gland की first वाली लेयर है, एल्ट रोजन उसमें से आता है, mineralocorticoid, अब दूसरी बात करता है, जो ना फैसी क्यों लेटा, middle वाली लेयर है, ठीक है, तो इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है, mineralocorticoid, यह corticoid वर्ड का मतलब ही cortex है, ठीक है, यहाँ पे भी glucocorticoid, glucocorticoid, अब यह glucocorticoids का मतलब glucose है, इतना समझ जाना आप, अब आपको glucose चाहिए, आपकी body को तो वो किसको बोलेगी, glucocorticoid को बोलेगी, अब यह glucocorticoid को से होता है, आपने सुना होगा cortisol, अगर हमें को cortisol release करवाना है, या corticosterone से release करवाना है, corticosterone, या फिर तीसरा आता है हमारा क्या, cortisone, यह तीनों अलग अलग चीज़े हैं, ठीक है, जो भी steroid हार्मोन है, वो कहने का मतलब है, हमारे adrenal cortex वाले पार्ट से steroid हार्मोन निकलते हैं, ठीक है, अब यह glucocorticoid वीज वाली लेयर से निकल गए, इनका काम हमने बता दिया, यह glucose प ओली लेयर है, cortex की, ठीक है, अब इसका काम क्या होता है, एक हार्मोन होता है, आपने सुना होगा क्या, eldest क्या था उसका नाव, androgen, ठीक है, androgen का आपने सुना होगा, यह sex हार्मोन गहलाता है, sex हार्मोन, ठीक है, sex हार्मोन मतलब, यह secondary जो भी sexual characteristics होते है, उनको डेवलप करने में help करता है secondary sexual characteristics ठीक है characters को maintain करने का बनाने का काम कौन करता है endogen इसकी कमी होने की वज़े से क्या हो सकता है दिक्कत हो सकती है ठीक है यह पढ़ दिये हमने कौन से हर्मोन cortex के ठीक है तो cortex को आप मैंने जब याद किया था तो कैसे क्या था ऐस से स्रिफह से याद किया था को है एस से क्या था सॉल्ट 256 मतलब स्वेशन किसन आहिए दूसरा अएगा आए मतलब suitable के स्मांपनी पर जो मैं आफके ड्रब दूसरे बJean कलता है ग्रत्ने कह सकते हैं के और से याद हो सकता है clear हो गया अब हम बात करते हैं कौन से topic की मेडिवला वाले पार्ट मेडियू वाला जो बीच वाला पार्ट हमने छोड़ दिया था अब इससे आपने सुना होगा इसक्रीलीlusive क्यों अब एक तो Epinephrine निकलता है Epinephrine और एक Non-Epinephrine ठीक है Non-Epinephrine यह दो हार्मोन आपने बहुत अच्छे से सुने होंगे ठीक है जिनको Catecola Minds बोला जाता है Epinephrine और Non-Epinephrine को क्या बोला जाता है Catecola Minds स्केटागोला माइन्स अब यह करते क्या है फिर या आपने सुना होगा प्रपल एफ साइकलोजी में साइकेट्रिक में ठीक है हम सारी चीज़े लेके चल रहे हैं अब दोन में हैं अगर पड़ोगे तो उसमें भी है आप जब वहां पर मेरे मेकेनिजम में पड़ोगे फ्लाइड्र फ्लाइड्र रिस्पॉंस और यह सारी सीचे पड़ोगे आप उसमें केता कोला माइन जा काम किया होता हैं इस्ट्रेस वगैरा माम आता है हम और कोई स्ट्रेस अगया तो उससे फेयर वह मुंत तो गाल आम 엄 latin करतें मुझा बबाते हैं स्ट्रेस हारमों नगे बैंज अब एक और हमने डाइेस्टिव इस्ट्रम में पड़ा था, ठीक है, पैंक्रियास को, जब मैंने एक चीज़, बिया सुरूब कहा है NDोक्राइनड, कि एक होता है EXpowerion, एक होता है pastor, फारा एंडोक्राइनड, ठीक है, लेकिन हम पैंक्रियास को दोनुमे ही नहीं रखते, पड़ते हैं, लेकिन रखते एक में भी नहीं क्योंकि यह होती है hetero krine gland ठीक है hetero krine gland बोला जाता है इसको लेकिन कहीं भी पूछे आप दोनुमें इसको यूज कर सकते हूं ठीक ऐसा कुछ नहीं है hetero krine नहीं लिखा है मैंने hetero krine gland क्या होती है है जिनमें दोनुम function होते हैं हमने पढ़ा था यह एक leaf safe या fish safe का organ है इसमें हमने पढ़ा था यहां पे कुछ cells present होती है जिनको हमने pancreatic cells बोला था यहां से एक duct निकलती है तो जब duct के तुरू जाता है तो इसको तो हम exocrine बोलते हैं और यहां पे कोई सीधे-सीधे इसे cells present थी जो सीधे blood में डाल रही थी इंके पास कोई भी duct नहीं थी तो यह वाला जो पार्ट आता है पीछे वाला ठीक है इसको pancreatic isolate वाला parts बोलते हैं क्या बोलते है pancreatic isolate यह टेल वाला पार्ट जो होता है हमारा वह कौन सा होता है कौन सा होता है वह होता है एंडोग्राइन पार्ट क्यों होता है क्योंकि जो एंडोग्राइन पार्ट में जो cells होती है वह अपना डारेक्ट सीक्रीशन किसम कर देती हैं blood में कर देती हैं कोई duct की ज़रूरत नहीं है उन cells को ही हम होता है pancreatic isolate endocrine cells या isolate यह भी सुना होगा आपने isolate of Langerhans के नाम से भी वह cells जाने जाते हैं अब ठीक है अब यह cells करते यह लेयर नहीं है चार तरीकी की cell है अभी confused हो जाओ गया एक दो तीन चार तो पहले वाली जो cells है यह एक की cell के अंदर चार तरीक की cells है यह कह रहा हूं में ठीक है तो पहले कुछ cells होती है alpha cells कुछ होती है beta cells इसली बार मैंने डेल्टा या गामा बताया था साहथ कुछ भी आप इसको डेल्टा गामा कुछ भी मान सकते हैं ठीक है और एक होती इनको बोला जाता है ग्लुकागन ग्लुकागन बोला जाता है बीटा सेल्स को क्या बोलते हैं बीटा सेल्स को बोलते हो आप इंसुलीन क्या बोलते हो इंसुलीन और जो डेल्टा सेल है या जिसको गामा सेल बोला था आपने उसको बोलते हैं सोमेटोस्टेटिन क्या बोलत सभाइट तक अभी यह द्यक्ट काम आप अन nih अब करेंगा ग气 लोगोज को कर देंगी इंसुलीन का काम क्या होता है कुछ निमटेझ कि कि हमने बोला अलफा ऑल्फा सेल और अल्फा सेल, बीटा सेल, डेल्टा सेल और एफ सेल, इनका नाम क्या है, अल्फा सेल का नाम क्या है, ग्लुकागन, ठीक है, क्या है इसका नाम, ग्लुकागन, ठीक है, ग्लुकागन, बीटा का नाम है, इंसुलिन, बीटा सेल्स क्या सिक्रीट करती है, इंसुलिन, अल्फा सेल सिक्रीट क्या करती क्लुकागल इड efecto करती है यह इन दोनों को मैंटेन करती है मैंनेर aynı किसको मेंटेन करती हैई एक अल्फा एन बीटा को मैंचेन करती है एन वैसे कोई इन में काम नहीं है इनको बोलते हैं पॉलीपैप्टाइड polypeptide pancreatic cell, ठीक है, यह अलगी है इनका वैसे function अभी तक पता नहीं है पर कहा जाता है, जब इनका function ज़्यादा देखने को मिला है, research पे देखा गया है कि जब polypeptides या F cell का function ज़्यादा देखने को मिला है, तो इस time पे pancreatic juice भी ज़्यादा देखने को मिला है, तो हम इसको endocrine में तो लेते नहीं है, तो main ये तीन चीज़ा आप याद कर लीजिए, अगर आपको F cell भी याद कर लीजिए, तो F cell भी याद कर लीजिए clear हो गया, alpha cell glucagon secret करती है, beta cell insulin करती है और data cell इनको maintain करती है अब बात करते है glucagon की, जब glucagon secret करेगा तो क्या होगा अरे blood glucose level maintain हो जाएगा blood glucose level increase होगा increase का मतलब, अगर blood में glucose कम हुआ, तो यहाँ से glucagon क्या करेगा, glucose secret करेगा जो normal कर देगा, insulin क्या करेगा जैसे blood glucose level जादा होगा तो insulin इनको cell में धक्का देगा कहाँ पे, cell में push कर देगा और यहाँ पे glucose level कैसा हो जाएगा कम, ठीक है, तो यह exam में पूछा जाता है, कि अगर insulin beta cells हैं, तो वो क्या करेंगी glucose को कम करेंगी या जादा करेंगी तो insulin या beta cell कभी भी glucose को जादा नहीं करती है यह क्या करती है, कम करती है कम करने का मतलब है, नॉर्मल करती है ठीक है, ऐसा नीकी, low कर देती है clear हो गया, और data cell इन दोनों को maintain करके रखती है, clear हो गया इतना, okay, now हम अब बात करते है किसकी, अब एक organ जो हमने नहीं पढ़ा था, वहाँ पर वो है spleen, ठीक है, spleen यह आप digestive system में लिक लिएगा इसको, यहाँ पर यहाँ पर मैं बता रहा हूँ क्योंकि वहाँ पर हमने इसको discuss नहीं किया था तो सबसे पहले इसको बोलते हैं इसका size कितना होता है, वो देख लेते हैं exam में, कौन से exam में यह पूछा गया था I don't know, पर आपको competitive books में मिल जागा है paper जब हम solve करेंगे, दीरे-दीरे competitive exam के तब पता चल जाएगा तो यह जो आपको, यह कहाँ पर देखने को मिलती है यह देखने को मिलती है, आपकी जो आपकी, कौन सी है 9th से लेके 11th तक 9, 10 और 11th पर यह आपको क्या देखने को मिल जाएगा आपको Left side पर जब आप demon को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे मतलब, तो left side पर क्या देखने को मिलेगा जहाँ पर हमारी rips जुड़ी होगी 9, 10 और 11th, अगर इसकी location आए तो यही लिखनी है, 9 से लेके 11th तक आपको क्या देखने को मिलेगा, इस्प्लिन देखने को मिलेगा, अब इसके बात कर लेते हैं इसके कुछ functions की, किसकी functions की तो function क्या क्या हो सकते हैं, सबसे पहले तो आपने इसको graveyard of rbc बोला था ठीक है, तो यह क्या करेगा, rbc का destruction करेगा, जब उसकी life span खतम हो जाती है, 120 days की बाद rbc को कौन तोड़ेगा, वो तोड़ेगा स्प्लिन, दूसरी चीज़ क्या होती है यह phagocytosis में भी help करता है आपको, ठीक है phagocytosis ठीक है, अब आपको यह लिखके बताना कि phagocytosis क्या होता है ठीक है, immature response तीसरा क्या काम करेगा, यह sorry, immune response की बाद करेगा तो तीसरा यह immunity का काम करता है अब कैसे करता है immunity का काम बताइए अरे हमने बोला phagocytosis करेगा, तो immune response तो करेगा अब एक question यह भी आता है कि spleen कितना amount of blood क्या करता है, store करके रखता है तो इसका एक काम storage of blood भी है 300 से लेके 400 ml तक क्या करता है, blood को store करके रखता है, ठीक है और अब यह आपने एक चीज़ बहुत important सुनी होगी कि fetal life में बताओ, यह बताओ कि blood का formation कैसा होता है अब bone तो है नहीं, red bone marrow और yellow bone marrow जो भी है, वो तो form हुई नहीं है, तो अब यह बताओ आपकी fetal life में कौन कौन बनाता है, cells ठीक है, तो fetal life के during, कौन बनाता है blood cells कौन बनाता है वो बनाता है आपका spleen, ठीक है spleen, fetal life के duration में कौन बनाता है, spleen मनाता है clear हो गया इतना, तो यह हमने छोटा सा पल दिया, spleen के बारे में, thank you